आज जो आपका लहजा था उसमें आपने कहा कि हम दिल्ली की तरह Lucknow को बना देंगे, हम आने वाले वक्त में जब तक सरकार कानून वापसी नहीं करती है हम टिके रहेंगे।
हाँ तो ठीक है, जो
क्या चेतावनी दे रहे हैं आप? ये जो एक महीने का टाइम सरकार को दे रहे हैं, क्या चेतावनी है आपकी?
हाँ हम क्या कहें, हम सर, सरकार को एक महीने का टाइम है कि सरकार पूरा सोच समझ ले, हमारे जो कानून है वे वापसी ले ले।
हम्म।
हम 5 सितंबर को पंचायत करेंगे, उसमें घोषणाएं करेंगे हम कुछ, उत्तर प्रदेश में, उत्तराखंड में, हरियाणा में, मध्य प्रदेश में, सब जगह पूरे देश में पंचायतें करेंगे। वहां पर अपनी बात बताएंगे, किसानों के बीच में जाएंगे। तो भाई आप अपना हमारा जो काम है वो कर, तो सरकार बातचीत शुरू करे और इस मामले को सोल्व करे। देखो ये मामला खत्म सरकार को ही करना है, बातचीत सरकार से ही होगी, तो बातचीत कर लो आप हमारे से, हम क्या कोई मना कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। और आप तो टिकैत साहब हमेशा कहते हैं कि पारदर्शिता से खुलकर बात होनी चाहिए, तो 10 मिनट हमने आपके साथ एक्सक्लूसिव बातचीत कर ली है। अब जरा संबित पात्रा जी और रागिनी जी को भी शामिल कर देते हैं, थोड़ा उनसे भी आप बातचीत कर लो।
हाँ।
आप संबित जी, उनकी चेतावनी सुनी आपने, वो कह रहे हैं एक महीने में सरकार कुछ निर्णायक फैसला ले, रास्ता आप ही लोगों को निकालना है। संबित जी,
देखिए, मैंने ध्यान से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सुना टिकैत जी का, और अभी भी आपने बाइट चलाया। उन्होंने कहा घेर घार के Lucknow को दिल्ली बना देंगे। मुझे तो समझ में नहीं आया घेर घार के कैसे Lucknow दिल्ली बन जाएगा। मतलब कहीं ना कहीं रास्ते ब्लॉक करके, घेर करके। देखिए अंजना जी, एक बात मैं कह दूं, देश के सबसे बड़े चैनल पे बैठा हुआ हूं, प्रोटेस्ट करना, आंदोलन करना ये बिल्कुल जायज़ है, एक लोकतांत्रिक देश में हो सकता है, मगर घेर घार करके हम दिल्ली बना देंगे ये उचित नहीं है, ये संविधान के विपरीत है। दूसरी बात है, 26 जनवरी किया था, 15 अगस्त भी कर देंगे, बहुत अच्छी बात है, झंडा जरूर फहराना चाहिए, मगर 26 जनवरी के दिन हिंदुस्तान के लाल किले में जो हुआ था वो दोबारा नहीं होना चाहिए। मैं एक भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता के नाते नहीं बोल रहा हूं, एक गैरतमंद और स्वाभिमानी हिंदुस्तानी के नाते बोल रहा हूं। और मैं आज आपके चैनल के माध्यम से तमाम हिंदुस्तानियों को आह्वान करता हूं कि देखना बंधुओं, सारे आंदोलन अलाउड हैं, मगर 15 अगस्त और 26 जनवरी के साथ अराजकता के नाम पे खिलवाड़ अलाउड नहीं है। नंबर 3, टिकैत साहब, ट्रैक्टर से डर नहीं लगता है, ट्रैक्टर तो हमारा आयुध है, हिंदुस्तान का आयुध है। डर एक्टर से लगता है, उन एक्टरों से लगता है जो ट्रैक्टर पर बैठ करके ट्रैक्टर को बदनाम करते हैं, ट्रैक्टर का काम नहीं करते हैं। ट्रैक्टर वो आयुध है जो किसान को मजबूत करता है, ट्रैक्टर वो आयुध है जो धरती माता से उपज लेता है, ट्रैक्टर वह है जो गरीबों का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा एक तरह से वो प्रयोजन है। मगर जो एक्टर उसके ऊपर बैठ के ड्रामा करते हैं, मैं आपके लिए नहीं कह रहा हूं, आप भी जानते हैं मैं किसके लिए कह रहा हूं। आपने अभी कहा कि वो नेता जो आज ट्रैक्टर में बैठ करके संसद आए थे, वो जब अपने गांव जाते हैं तो ट्रैक्टर पे बैठ के खेती करते हैं। ये राहुल गांधी कौन से गांव में जाके खेती करते हैं? और टिकैत साहब, ये राहुल गांधी पे डिपेंडेंट ना होना, आप दो मिनट मेरी बात भी सुन लो। देखिए, इससे कांग्रेस भी नहीं चल रहा है। ट्रैक्टर चलाना बाद में, पहले कांग्रेस चला लो। ये एडवाइस आप भी उनको आज फोन में दे देना।
टिकैत जी, राहुल गांधी ट्रैक्टर पर चढ़े, क्या खुलकर अब वो किसानों के साथ आ गए हैं? और बीजेपी का कहना है ट्रैक्टर और एक्टर के बीच में फर्क करना होगा, क्या होगा आपका जवाब रागिनी जी?
<laughs> अंजना जी, ये भाजपा प्रवक्ता को लालटेन और साइकिल याद आ गई, भट्टा परसौल याद नहीं आया, नियामगिरी हिल्स याद नहीं आए, भूमि अधिग्रहण बिल याद नहीं आया, जो कि अध्यादेश के मामले से कि, के माध्यम से किसानों की जमीन को हड़पने की बहुत बड़ी कवायद थी। वही राहुल गांधी थे, वही प्रचंड बहुमत वाली भाजपा की सरकार थी। किसानों की ड्योढ़ी पर सरकार के घुटने टिका देने का काम राहुल गांधी ने किया था। इसीलिए व्यक्तिगत टिप्पणी किए बिना किसानों की बात ये कर नहीं सकते।
थोड़ा वो आरती की थाली ले आना।
और अब ट्रैक्टर और एक्टर की बात पर मैं आ जाती हूँ। देखिए, आज़ाद भारत के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ कि ट्रैक्टर और फार्म इक्विपमेंट्स पर 12 प्रतिशत का टैक्स देना पड़ रहा है जीएसटी का। और ये लगाने वाला मैं समझती हूँ कि भारत की राजनीतिक परिदृश्य का सबसे बड़ा एक्टर है। वो एक्टर जो अपनी झेप मिटाने के लिए, अपनी नाकामियों पर पर्दा डालने के लिए और जनता की सहानुभूति प्राप्त करने के लिए बड़े मौके को सटीक तरीके से तलाश कर टीवी पर आकर रो देते हैं, भावुक हो जाते हैं। लेकिन उस किसान के प्रति जो कि पूरे देश का पेट भरने का काम करता है, लेश मात्र संवेदना नहीं दिखा पाते।
हम्म।
हम्म।
इसीलिए आठ महीने से कड़कड़ाती हुई ठंड में, चिलचिलाती हुई धूप में, लू के बारिश के थपेड़े सहते हुए, कोरोना का प्रकोप सहते हुए अपनी फसल और आने वाली नस्ल की लड़ाई जो किसान लड़ रहा है, उसके प्रति क्या रवैया है मोदी जी का?
हम्म।
आप सबके सामने स्पष्ट है, एक्टर कौन सबसे बड़ा है? घड़ियाली आंसू टीवी पर, और असलियत में यह होता है कि हटाया भगाया जाता है किसानों को। और ये जो बात कर रहे हैं ना, फूट डालो आंदोलन तोड़ो की राजनीति होती है, लांछन लगाया जाता है, कांटे बिछाए जाते हैं, दीवार खड़ी की जाती है, राजमार्ग खुदवाया जाता है, लाठियां भांजी जाती है, औरतों को भी नहीं छोड़ा जाता।
हम्म हम्म।
और इसीलिए मैं कहना चाहती हूँ कि यूं ही उलझती रही है जुल्म से खल, ना उनकी रस्म
हम्म। अंजना जी,
आ रहे
बड़ी नहीं है, ना हमारी रीत नहीं, और यूं ही यूं, यूं ही खिलाए हैं हमने आग में फूल, ना हमारी बीच में ना बोले, ना उनकी हार नहीं है ना हमारी जीत नहीं।
अब दोनों भाई बहन ने बोल लिया हो तो थोड़ा मुझे भी अलाउ कर दो।
तो इसी विश्वास के साथ कि वो किसान जो अपनी मेहनत से इस जमीन को महकाकर सोना उगाने का काम करता है, उस किसान के अंदर इतनी शक्ति है कि वो इन तीन काले कानूनों को मिट्टी में मिला देगा।
जी।
आज राहुल गांधी जी ने संसद तक ट्रैक्टर चलाने का जो बिगुल बजाया है, मैं समझती हूँ वो मोदी सरकार के अत्याचार और प्रताड़ना के खिलाफ बिगुल है।
हम्म।